नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका ढाई कड्डा में। मैं हूं रीनू यादव। शुरुआत करेंगे खबरों की। सबसे पहले बात जहां बिलासपुर लोकसभा से जीते Tokhan Sahu कांग्रेस के प्रत्याशी देवेंद्र यादव को हराए हैं, जहां पर एक लाख चौसठ हजार पांच सौ अंठावन वोटों के भारी अंतर से हराया है। Tokhan Sahu को सात लाख चौबीस हजार नौ सौ सैंतीस वोट मिले हैं। लोरमी से विधायक रह चुके हैं Tokhan Sahu, जिन्हें modi cabinet में जगह मिलने जा रही है। और पीएम आवास पर संभावित मंत्रियों के साथ चाय पर चर्चा खत्म हो गई है। चाय पे चर्चा के दौरान संभावित मंत्रियों को पीएम ने कहा कि शपथ के बाद काम में जुटे। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह, नितिन गडकरी और बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा इसमें शामिल हुए। ज्योतिरादित्य सिंधिया, मनोहर लाल खट्टर, जीतन राम मांझी, चिराग पासवान, हर्ष मल्होत्रा और भागीरथ चौधरी भी इसमें शामिल हुए। तो ये देखिए, उस दौरान की तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं जब तमाम जो सांसद हैं वो मौके पर मौजूद रहे। देखिए आप, जहां पीयूष गोयल, ललन सिंह, जीतन राम मांझी, नितिन गडकरी, अमित शाह और साथ ही राजनाथ सिंह मौके पर मौजूद रहे। और ज्योतिरादित्य सिंधिया का नाम भी शामिल है। शिवराज सिंह चौहान भी पहुंचे थे इस बैठक में शामिल होने के लिए। मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ से भी चेहरे आपको नजर आ रहे हैं, जहां छत्तीसगढ़ से Tokhan Sahu का नाम शामिल है modi cabinet में जगह लेने के लिए। और अभी आप ये देखिए, जो प्रमुख चेहरे हैं, पीयूष गोयल बैठे हुए हैं, ललन सिंह का नाम भी सामने आ रहा है, ललन सिंह भी मौके पर मौजूद हैं। और आप देखेंगे जहां जीतन राम मांझी, नितिन गडकरी, ज्योतिरादित्य सिंधिया और आगे देखेंगे जहां पर हरदीप पुरी और अन्नपूर्णा देवी, साथ ही अश्विनी वैष्णव, भूपेंद्र यादव और अर्जुन राम गोपाल और इस तरीके से राम मोहन नायडू और ये तमाम वो नाम जो कि मौके पर मौजूद हैं। गिरिराज सिंह भी पहुंचे हुए हैं बैठक में शामिल होने के लिए। सी आर पाटिल, राम मोहन नायडू, हरदीप पुरी, गिरिराज सिंह, भूपेंद्र यादव, निर्मला सीतारमन आपको दिख जाएंगी। और आज शाम सात बजकर पंद्रह मिनट पर एक भव्य कार्यक्रम है जहां नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री पद की शपथ लेंगे और इस दौरान जो बड़े चेहरे आपको नजर आ रहे हैं टीवी स्क्रीन पर इस वक्त, वो सभी आज हो सकता है कि मंत्री पद की शपथ लेने वाले हैं। तो देखिए, जयंत चौधरी, रामदास आठवले, रव, रवनीत सिंह, ज्योतिरादित्य सिंधिया, सर्वानंद और साथ ही ये चेहरे जो कि आज मंत्री पद की शपथ ले सकते हैं वो आपको दिखा रहे हैं नाम के साथ। और आज ये तमाम जो आपको सांसद नजर आ रहे हैं जो कि अच्छे खासे मतों के साथ जीत कर पहुंचे हुए हैं संसद में, और इनमें इन्हें modi cabinet में जगह दिए जाने की तैयारी हो रही है।
तो जितिन प्रसाद भी आप देख पाएंगे, अनुप्रिया पटेल भी मौके पर मौजूद हैं, धर्मेंद्र प्रधान भी पहुंचे हुए हैं, निर्मला सीतारमन भी आपको नजर आ जाएंगी और इस तरीके से जितिन प्रसाद भी आए हुए हैं। और संभावित मंत्रियों की पहली तस्वीर आपको दिखाई जा रही है। और जब एस डी कुमार स्वामी भी आपको नजर आ रहे हैं, शिवराज सिंह चौहान भी मौके पर मौजूद हैं और सावित्री ठाकुर का नाम भी है जो कि आज केंद्र में उनको जगह मिलने की बात कही जा रही है। और इस तरीके से ये माना जा रहा है कि शाम सात बजकर पंद्रह मिनट पर होने वाले प्रधानमंत्री के शपथ ग्रहण के बाद ये तमाम चेहरे मंत्री पद की शपथ लेंगे। हालांकि कौन कौन से विभाग इनको दिए जाएंगे, कौन से विभाग विभागों का बंटवारा कैसे होगा, ये तो आपको बाद में पता चलेगा। लेकिन modi cabinet के संभावित वो चेहरे आपको दिखाए जा रहे हैं जो शपथ ग्रहण करने वाले हैं। मोदी मंत्रिमंडल से जुड़ी बड़ी खबर है, जहां पर एमपी से तीन चेहरों को जगह मिलेगी। शिवराज सिंह चौहान का नाम है जो कि मंत्री बन सकते हैं, ज्योतिरादित्य सिंधिया का नाम भी सामने आ रहा है, ये भी मंत्री की बनने की लिस्ट में शामिल हैं। सावित्री ठाकुर, ये एक नया नाम है, केंद्र में जगह पाने वाली जो महिला सांसद हैं, मंत्री पद पा सकती हैं, एमपी से बिलोंग करती हैं। और साथ ही छत्तीसगढ़ का रुख करें तो छत्तीसगढ़ से Tokhan Sahu का नाम फाइनल हुआ है, उनको फोन आया है। देखिए Tokhan Sahu जो कि पहली बार सांसद बने हैं और अच्छे खासे मतों के साथ इन्होंने जीत हासिल की है, इन्हें केंद्र में जगह दी जा रही है। पहले जो नाम सामने आ रहे थे, बृजमोहन अग्रवाल का नाम सामने आ रहा था, विजय बघेल का नाम सामने आ रहा था, लेकिन अब ये स्पष्ट हुआ कि Tokhan Sahu को आ, modi cabinet में जगह मिलने की बात कही गई है। तो बिलासपुर से, आ, से आकाश और दिल्ली से विनीत, साथ ही भोपाल से हमारे साथ शैलेंद्र जुड़ गए हैं। तो सबसे पहले तो बिलासपुर का हम रुख करते हैं आकाश के पास। आकाश, बहुत देर हुई ये नाम स्पष्ट होने की होने में कि आखिरकार छत्तीसगढ़ से कौन सा वो चेहरा होगा जो कि modi cabinet में शामिल होगा। Tokhan Sahu का नाम स्पष्ट हुआ है।
जी बिल्कुल, जैसे सूत्रों के हवाले से खबर आ रही है कि Tokhan Sahu का नाम यहाँ पे फाइनल हुआ है और उन्हें फ़ोन आया है, जानकारी आ, मिल रही थी। बता दें Tokhan Sahu बिलासपुर लोकसभा से अभी संसद बने हैं, जीते हैं, बड़े वोट से जीते हैं। इससे पहले वो दो हज़ार तेरह में लोरमी से विधायक रहे हैं, संसदीय सचिव भी रहे हैं। अगर छत्तीसगढ़ की बात करें तो यहाँ ग्यारह में से दस सीटें जो है वो भाजपा की मिली है। इसमें लगातार नाम जो चर्चाओं के बीच चल रहा था उसमें संतोष पांडे थे, बृजमोहन अग्रवाल थे, विजय बघेल का नाम था, लेकिन सरप्राइजिंग नाम एक Tokhan Sahu का बताया जा रहा था संगठन में भी कि बड़े काम का इनको अनुभव था और जिस तरीके से ओबीसी वोट बैंक को साधने की कोशिश की जा रही थी, कहा जा रहा था एक मंत्री यहाँ से छत्तीसगढ़ से मिलेगा, ओबीसी का चेहरा होगा, तो ऐसे में अच्छे छवि के नेता माने जाते हैं Tokhan Sahu. सूत्रों के हवाले से जिस तरीके से खबर आ रही है मंत्री पद इनको मिल सकता है। बता दें छत्तीसगढ़ गठन के बाद की बात करें तो यहाँ से हर लोकसभा चुनाव में एक राज्य मंत्री चुनकर आए हैं। ऐसे में दो हज़ार चौदह में भी मोदी मंत्रिमंडल में अगर जगह मिलती है तो ये छत्तीसगढ़ को गौरवान्वित करने वाला है। जी
बिल्कुल, और सीधे रुख करेंगे विनीत के पास। विनीत, कैसी हलचल देखी जा रही है इस वक्त दिल्ली में? आ, हम देख पा रहे हैं कि जो बैठक हुई थी उसकी तस्वीरें भी सामने आ गई है, कई बड़े चेहरे इसमें शामिल थे और अभी आप कहां पर मौजूद हैं?
हाँ जी, निश्चित तौर पर इस वक्त मैं बीजेपी राष्ट्रीय मुख्यालय में हूँ, जहां पर काफ़ी जो जो लोग हैं, काफ़ी गहमा गहमा गहमी है। और इसके साथ ही साथ मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो तमाम जो बड़े लोग हैं अब वो शपथ ग्रहण की तैयारी में जो जो हैं वो जुट गए हैं। सबसे पहले जो है वो पीएम नरेंद्र मोदी के साथ उन्होंने इंटरेक्ट किया और इंटरेक्शन में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सबको यह कहा है कि वो जाएँ और काम में अभी से ही जुट जाएँ, ताकि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जिस तरह से सौ दिन का एजेंडा सेट किया है, सौ दिन का एजेंडा जो है वो पूरा हो सके। इसको लेकर के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने टास्क दिया है। चाय पर जब उन्होंने मुलाकात की, चर्चा की, उस वक्त भी उन्होंने साफ तौर पर यह कहा था कि वे जब वो वो जिस तरह से सौ दिन का एजेंडा दिया गया है वो काम करें। इसके साथ ही साथ जो दीर्घकालीन एजेंडे के बारे में बात करें, दो हज़ार सैंतालीस तक भारत को विकसित राष्ट्र बनाना है, इसको किस तरह से बनाया जाए, इसको लेकर के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपना साफ तौर पर विजन दिया। एक और बड़ी बात यहाँ पर मैं आपको बताना चाहता हूँ, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जब बीजेपी राष्ट्रीय मुख्यालय आए थे जीत के जश्न के बाद, उस वक्त उन्होंने साफ तौर पर कहा था कि इस जीत के बाद भी विकास की जो रफ्तार है वो आगे बढ़ते रहेगी, तेजी से आगे बढ़ते रहेगी। तो साफ तौर पर जो पुराने एजेंडे हैं, विकास के जो एजेंडे हैं, चाहे वो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट की बात हो या फिर भारत को दुनिया की तीसरी बड़ी अर्थव्यवस्था बनाने की बात हो, क्योंकि हमने देखा है कि जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हों या बीजेपी के बड़े जो शीर्ष नेतृत्व के नेता हों, वो लगातार अपने चुनाव प्रचार में भी यह बात कहते रहे हैं कि जब मोदी सरकार का तीसरा कार्यकाल आएगा, जब यानी मोदी थ्री पॉइंट ओ आएगा, उस वक्त जो है वो भारत जो है तीसरी बड़ी अर्थव्यवस्था जो है वो दुनिया की बन जाएगी। ऐसे में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने साफ तौर पर सभी जो उनके साथ मंत्रिमंडल पद में शपथ लेंगे, चाय पर जब वो इंटरेक्ट कर रहे थे तब उन्होंने साफ तौर पर उन्होंने कहा है कि वो अभी से विकास के एजेंडे में जो है वो जुट जाए और इसको लेकर के कवायद जो है वो पूरी तरह से शुरू हो गई है। और इससे पहले भी जब हमने देखा कि मध्य प्रदेश से बात करें तो मध्य प्रदेश से छत्त, या छत्तीसगढ़ में से बात करें तो यहाँ से जिन नामों को लिया गया है कहीं ना कहीं उनकी छवि जो है वो साफ सुथरी है। एक और बड़ी बात यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि जब पीएम नरेंद्र मोदी एनडीए के नेताओं के साथ मुलाकात कर रहे थे उस वक्त भी उन्होंने साफ सुथरी छवि की बात की थी और कहा था कि जो भी व्यक्ति यहाँ पर है इसीलिए है क्योंकि उनकी छवि जो है वो साफ सुथरी है। और एक और बात हमें ध्यान रखना चाहिए कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी साफ कह चुके हैं कि भ्रष्टाचार के खिलाफ जो उनकी जीरो टॉलरेंस की नीति थी वो जो थी वो लगातार जारी रहेगी।
जी
और ऐसे में अब हम यह देख सकते हैं कि जो जीरो टॉलरेंस की नीति में जारी रहेगी, विकास के जो एजेंडे पर काम किया जा रहा है वो जारी रहेगा। और यही सीख और सबक जो है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपने सभी नवनिर्वाचित सांसदों को दिया जो उनके साथ मंत्री पद की शपथ लेंगे।
बिल्कुल, और एक बार फिर से हम आकाश का रुख करते हैं। आकाश, Tokhan Sahu का नाम फाइनल होना आ, ये थोड़ा सा चौंकाता भी है क्योंकि बृजमोहन अग्रवाल का नाम सामने आ रहा था, विजय बघेल का नाम सामने आता था। आधार क्या है कि Tokhan Sahu का नाम फाइनल हो चुका है? आकाश।
देखिए, आप अगर इससे पहले चुनाव में जाएंगे तो विधानसभा चुनाव के दौरान जब भाजपा की बड़ी जीत हुई थी तो कई चौंकाने वाले नाम आए थे, चाहे मंत्री पद में नए चेहरों को शामिल करने हो या मुख्यमंत्री चेहरे को लेकर है।
हम्म
तो बीजेपी हमेशा से चौंकाता रहा है, ऐसे चेहरों को चुनता रहा है जो स्वच्छ छवि की हो, बेहतर काम करे।
हम्म
ऐसे में उनको जातिगत समीकरण भी साधना है कि छत्तीसगढ़ में जिस तरीके से जातिगत समीकरण पर भाजपा जीतती आई है तो एक अहम बात हो जाती है। ऐसे में लगातार मंथन किया गया, बड़े बड़े नाम सामने आते रहे। संतोष पांडे का नाम इसलिए सामने आता रहा, उन्होंने पूर्व मुख्यमंत्री भूपेश बघेल को हराया था। इसके साथ ही जो दुर्ग लोकसभा से नाम सामने आता रहा विजय बघेल का, बड़े चेहरे हैं, मुख्यमंत्री पूर्व मुख्यमंत्री भूपेश बघेल के गृह क्षेत्र से बड़े वोट मार्जिन से जीत कर आए हैं। छत्तीसगढ़ में दूसरी बड़ी जीत हुई है। वहीं बृजमोहन अग्रवाल यहाँ के कद्दावर नेता रहे हैं, शिक्षा मंत्री अभी हाल में वो हैं। इसके साथ ही छत्तीसगढ़ की सबसे बड़ी जीत जो है बृजमोहन अग्रवाल को मिली है। तो ऐसे में ये नाम स्वाभाविक रूप से चर्चा थी, लेकिन जिस तरीके से छत्तीसगढ़ में चौंकाने वाले भाजपा लगातार चौंकाता रहा है बड़े पदों को लेकर, तो ऐसे में जो बिलासपुर से Tokhan Sahu जीत के आए हैं, एक अच्छी बेदाग छवि रही है, काम अच्छा किए हैं और सामाजिक पकड़ है, तो सारी चीज़ों पर मंथन किया गया और आ, कहा जा रहा है कि ये भी मंत्रिमंडल में इसीलिए ही शामिल हो सकते हैं। जी।
अब बिल्कुल, और साफ सुथरी छवि, जैसा कि पहले भी कहा जा रहा था कि ऐसे चेहरों को ज्यादा तरजीह दी जाएगी जो साफ सुथरी छवि के होंगे। एक बार फिर से हम विनीत का रुख करते हैं। विनीत, अभी क्या चल रहा है? आप बीजेपी दफ्तर के पास मौके पर मौजूद हैं और अभी क्या कुछ चल रहा है? बैठक पूरी हो चुकी है, शाम सात बजकर पंद्रह मिनट पर प्रधानमंत्री पद की शपथ लेंगे नरेंद्र मोदी, और उसके पहले क्या कुछ सियासी हलचल वहां पर?
जो है अब पूरी तैयारी चल रही है कि आखिरकार जब शपथ ग्रहण समारोह होगा उसे किस तरह से भव्य बनाया जाए।
हम्म
और इसके साथ ही साथ मैं आपको बताना चाहूँगा कि सारे जो मंत्री हैं जिन्होंने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मुलाकात की, जिन सभी सांसदों ने जिन्होंने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मुलाकात की, अब वो अपने समर्थकों के साथ हैं और समर्थकों को में जो है वो काफ़ी उत्साह का माहौल है, वो जश्न का माहौल है और उनके नेता जो हैं वो अब मंत्री पद की शपथ जो है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ लेंगे। तो काफ़ी दिल्ली की अगर हलचल की बात करें तो काफ़ी जो है वो पॉजिटिव नोट के साथ जो है बीजेपी कार्यकर्ता जो है वो मोदी थ्री पॉइंट ओ के शपथ ग्रहण समारोह की तैयारी जो है वो कर रहे हैं। इसके साथ ही साथ मैं आपको बताना चाहूँगा कि हमारे कई सहयोगियों ने कई तमाम ऐसे व्यक्तियों से बात की, चाहे वो अर्जुन राम मेघवाल हो, अजय टमटा हो या फिर शिवराज सिंह चौहान हो, औपचारिक या अनौपचारिक तौर पर सभी में जो है सभी ने प्रसन्नता व्यक्त की है। साथ ही साथ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के लिए आभार व्यक्त किया है और साफ तौर पर यह कहा है कि जिस तरह से उन्होंने विकास का एजेंडा या फिर विकास के जो कार्यक्रम तय किए हैं उसे आगे बढ़ाना है और उसी को लेकर के काम करना है। तो साफ तौर पर हम देख सकते हैं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जिस तरह का विजन दिया है, जिस तरह का एजेंडा उन्हें दिया है या फिर हम कह सकते हैं जिस तरह का टास्क उन्हें सौंपा है उसे किस तरह से पूरा किया जाए, इसको लेकर के जो तमाम जो लोग हैं वो तैयारी कर रहे हैं।
जी
हालांकि सभी ने प्रसन्नता व्यक्त की है और सभी ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को अपने मंत्रिमंडल में शामिल करने के लिए धन्यवाद भी दिया है।
बिल्कुल, और शैलेंद्र भी हमारे साथ जुड़ गए हैं, विनीता, उनका भी रुख कर लेते हैं। शैलेंद्र, ये बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है कि मध्य प्रदेश से ज्यादा से ज्यादा चेहरे modi cabinet में शामिल हों और ये माना जा रहा था कि अच्छा परफॉर्म है तो शायद और ज्यादा संख्या बढ़ेगी, लेकिन संख्या घट गई मंत्रिमंडल में और देखा जा रहा है कि सिर्फ तीन नाम फाइनलाइज हुए हैं।
देखिए रितु, जब हम बात कर रहे थे तब से लेकर अब अपडेट है। उस समय जिस तरह के नाम थे, तीन नामों की पुष्टि हो चुकी थी, सावित्री ठाकुर, ज्योतिरादित्य सिंधिया और शिवराज सिंह चौहान, ये तीन चेहरे फाइनल थे।
हम्म जी
लेकिन अब बड़ा अपडेट आया क्योंकि पीएम नरेंद्र मोदी जिन सांसदों को जो संभावित मंत्रिमंडल है उनको लेकर जब बैठक कर रहे थे उसमें जो चेहरे नजर आए एमपी से दो और नए चेहरे, तो अब ऐसा माना जा रहा है कि पांच चेहरे मध्य प्रदेश के होंगे जो कि कैबिनेट में होंगे, modi cabinet में, और उनमें दो नए नाम है।
हाँ।
एक तो वीरेंद्र खटीक को लेकर हम चर्चा कर रहे थे जो दलित चेहरा है बड़ा, तो उन्हें वापस से रिपीट किया जा रहा है, वो बैठक में भी नजर आए।
जी अच्छा।
इसी तरह एक और चेहरा है जो दुर्गादास उइके बैतूल से सांसद है, दो बार से लगातार, और नागपुर से लगा हुआ है बैतूल लोकसभा सीट।
हम्म हाँ।
तो निश्चित ही मध्य प्रदेश में अब पांच मंत्री बनने जा रहे हैं ये, क्योंकि पीएम मोदी की बैठक में सभी चेहरे नजर आए हैं। और दुर्गादास उइके लगातार दो बार।
बिल्कुल, और ये एक बहुत बड़ा अपडेट आपने दिया है शैलेंद्र, जहां पर ये दो और नए नाम शामिल हो रहे हैं और देखना यह है कि आज शाम होने वाले शपथ ग्रहण के दौरान कौन कौन सी तस्वीरें सामने निकल कर आती हैं। बहुत शुक्रिया आप सभी का तमाम जानकारी साझा करने के लिए। तो वक्त एक छोटे से ब्रेक का है, देखते रहिए न्यूज़ एटीन।